Hey guys, welcome to Gk. तो गाइस Army Public School में Vacancy out हो चुकी हैं। Teaching and non teaching staff दोनों के लिए Vacancy out हो चुकी हैं। क्वालिफिकेशन क्या रहेगी, कैसे अप्लाई करना है, सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा, सब कुछ आपको इस वीडियो में बताऊंगा। लेकिन उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वो जल्दी से जरूर कर देता कि इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन आप कभी मिस ना कर पाएँ। तो ये जो Vacancy निकली है Army Public School Amritsar Punjab में Vacancy निकली हैं, स्टाफ की ज़रूरत है इन्हें। Teaching and non teaching staff दोनों के लिए Vacancy out हुई हैं। तो सबसे पहले हम टीचिंग स्टाफ की बात करेंगे। TGT कॉन्ट्रैक्ट बेस पर है जी, English, Hindi, Sanskrit, bio, chemistry, physics, math and SST में अगर आपके पास पोस्ट ग्रेजुएशन है, साथ में आपके पास बीएड है एंड आपने सीटेट क्वालिफाई किया है तो आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। टोटल Vacancies कितनी हैं ये मेंशन नहीं है। उसके बाद बात करेंगे पीआरटी Teacher के लिए। तो इसके लिए जनरल में किसी भी सब्जेक्ट में अगर आपके पास ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन है with 50% marks and TET qualified हैं, आप सेंटर सी टेट क्वालिफाइड हैं तो आप अप्लाई कर सकते हो। म्यूजिक Teacher के लिए, के लिए एमए म्यूजिक वोकल के लिए अगर आपके पास ये क्वालिफिकेशन है तो अप्लाई कर सकते हो। आर्ट एंड क्राफ्ट Teacher की Vacancy है, इसके लिए आपके पास आर्ट एंड क्राफ्ट में डिप्लोमा या फिर ग्रेजुएशन है तो आप अप्लाई कर सकते हो। उसके बाद Computer Teacher की बात करें तो इसके लिए आपके पास अगर बीसीए है विद 50% मार्क्स तो आप Computer Teacher के लिए अप्लाई कर सकते हो। बीएड की आपको आवश्यकता नहीं है। एज लिमिट के बारे में बात करें, जो ऊपर वाली पोस्टेज मैंने आपको बताई हैं, तो गाइज 40 ईयर से ज़्यादा आपकी एज नहीं होनी चाहिए। ओके, वैसे इन्होंने लिखा कि जिसके पास एक्सपीरियंस है उन्हें प्रेफरेंस दी जाएगी, लेकिन एक्सपीरियंस ज़रूरी नहीं है। उसके बाद बात करेंगे नॉन टीचिंग स्टाफ के लिए। Counseller की Vacancy है, उसके लिए बीए विद साइकोलॉजी में अगर आपके पास बीए है एंड जहाँ फिर ग्रेजुएशन की हुई है आपने diploma in counselling with minimum experience of 3 साल का एक्सपीरियंस है तो आप Counseller की पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अकाउंटेंट की बात करें तो ग्रेजुएशन कॉमर्स में अगर आपके पास बी कॉम अगर आपने की हुई है तो आप अप्लाई कर सकते हैं इस पोस्ट के लिए। सुपरवाइज़र एडमिनिस्ट्रेशन के लिए आपके पास रिटायर्ड जेसीयू अगर हैं थे आप तो आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अकाउंट उसके बाद अकाउंटेंट Clerk की बात करें तो इसके लिए आपको ग्रेजुएशन अगर आपके पास है एंड साथ में आपके पास कंप्यूटर का नॉलेज है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद अकाउंटेंट की बात करें, इसमें भी आपके पास ग्रेजुएशन होनी चाहिए, साथ में कंप्यूटर का नॉलेज होना चाहिए तो आप अप्लाई कर सकते हैं। सुपरवाइज़र एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में आपको मैंने बता दिया। उसके बाद बात करेंगे Librarian के बारे में। तो अगर आपके पास B S C, B S C lib and computer literate या फिर graduation diploma in library science में अगर आपके पास ये क्वालिफिकेशन है तो Librarian के लिए आप अप्लाई कर सकते हो। असिस्टेंट Librarian के लिए भी B S C lib and उसके बाद कंप्यूटर लिटरेट और graduate with diploma in library science, तो आप इन दोनों पोस्ट के लिए एलिजिबल हैं। उसके बाद सेकंड लास्ट बात करते हैं कंप्यूटर लैब टेक्नीशियन के लिए। अगर आपके पास ट्वेल्थ एंड साथ में आपके पास एक साल का कंप्यूटर का कोर्स है एंड कंप्यूटर का नॉलेज है तो आप कंप्यूटर लैब टेक्नीशियन के लिए अप्लाई कर सकते हैं।
Driver की बात करें तो Driver के लिए अगर आपके पास टेंथ है, साथ में एक्सर्समैन अगर आप थे तो आपके पास दस साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, तो आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो guys total number of posts कितनी हैं जे इन्होंने मेंशन नहीं किया हुआ। Official Website आप पे आप जा सकते हैं, W W W army school A S R dot O R G dot in पर जाइए, वहाँ पे जाके आप अप्लाई कर सकते हैं। आपको जो पूरा एप्लीकेशन फॉर्म है वहाँ से मिल जाएगा। लास्ट डेट है जो वो तेरह फरवरी दो हज़ार उन्नीस है लास्ट डेट। अप्लाई कैसे करना आपको, जे ऑफलाइन अप्लाई होगा। Official Website पे आपको फॉर्म मिल जाएगा, उसे फिल करके एंड डिमांड ड्राफ्ट बना के कितनी फीस लगेगी वो आप देख सकते हैं, हंड्रेड वन हंड्रेड फीस लगेगी। किसी भी कैटेगरी से आप बिलोंग करते हो सौ रुपया फीस आपको देनी पड़ेगी, ठीक है। तो ये प्रोसेस है अप्लाई करने का। तो तेरह फरवरी दो हज़ार उन्नीस तक आप अप्लाई कर सकते हैं। हंड्रेड आपको फीस पे करनी पड़ेगी डिमांड ड्राफ्ट बना के। Official Website पे जाइए, वहाँ पे आपको फॉर्म मिल जाएगा, उसे फिल करके बाय पोस्ट आपको सेंड करना है तेरह तारीख तक। Okay and guys list upload होगी शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट की, जिनको इंटरव्यू एंड कंप्यूटर टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा, ठीक है। All short listed candidate will be tested computer proficiency test, ठीक है। जिनके पास जो कंप्यूटर से रिलेटेड पोस्ट है उनके लिए कंप्यूटर टेस्ट होगा एंड अदर जो पोस्ट है उनके लिए इंटरव्यू होगी। तो ये पूरा प्रोसेस है, ऐसे आपको रखा जाएगा इस पोस्ट्स के लिए। इसके अलावा अगर आपकी कोई इंक्वायरी है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। इसका लिंक आपको दे दूंगा, वेबसाइट का लिंक आपको दे दूंगा, ताकि आप खुद इसको पढ़ के अच्छी तरह से देख सकें। ओके गाइस, आपने मुझे समय दिया उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.